हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे, अच्छा से तैयारी भी चल रहा होगा। दोस्तों यहाँ पे और एक भर्ती निकल के आ रहा है, जो वैकेंसी निकल के आ रहा है Department of Atomic Energy के अंडर। ये एक पीएसयू है, public sector unity, Electronics Corporation of India Limited के तरफ से ये वैकेंसी निकल के आ रहा है। पूरा जानकारी दूंगा कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, किस क्वालिफिकेशन हो तो ही इसको अप्लाई कर सकते हो। पूरा जानकारी दूंगा, वीडियो को बस एंड तक देखिए। अच्छा लगेगा वीडियो जरूर एक लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ अगर दोस्तों आप कॉम्पिटेटिव के लिए तैयारी कर रहे हो, आप लोग को previous year paper PDF file दे चुका हूं और उसके साथ मैंने प्रैक्टिस सेट भी बना दिया हूं दोस्तों, डाउनलोड कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूं। कोई भी ब्रांच से बिलोंग करते हो, टेक्निकल स्टूडेंट हो या नॉन टेक्निकल स्टूडेंट हो, सबके लिए मैंने बना दिया हूँ, डाउनलोड करिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। चलिए दोस्तों, ये है इसका official website Electronics Corporation of India Limited के तरफ से ये जो वैकेंसी निकल के आ रहा है, यहाँ पे देख सकते हो, ये है इसका official advertisement, Electronics Corporation of India Limited, Government of India DAE, Department of Atomic Energy Enterprises के तरफ से ये वैकेंसी निकल के आ रहा है। चलिए दोस्तों, हम जो पोस्ट के बात करेंगे, यहाँ पे टेक्निकल ऑफिसर का वैकेंसी निकल के आ रहा है, पर ये दोस्तों टेम्पोररी बेस में, मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेस में। यहाँ पे देख देख सकते हो, purely on fixed basis contract for a period of one year, it will be extended. आगे जाके ये एक्सटेंडेड भी एक्सटेंड भी हो सकता है। जो वैकेंसी है दोस्तों, टेक्निकल ऑफिसर टोटल पोस्ट 70 रखा गया है। और दोस्तों यहाँ पे इसका जो जो एज लिमिट रखा गया है, आपको 1990 के बाद जो लोग बर्न किए हैं उन्हीं लोगों ने अप्लाई कर सकते हैं। और जो सैलरी रखा गया है तेईस हजार, उसके साथ आपको कुछ इंसेंटिव मिलने वाला है। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो पूरा पोस्ट कैटेगरी वाइज दिया गया है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, आप पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हो। और उसके साथ दोस्तों वन ईयर का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो ही इसको अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन मेथड आपको इंटरव्यू देना पड़ेगा, आपको कैसे इंटरव्यू देना है, फॉर्म आपको डालना है, फॉर्म डालने के बाद आपको इंटरव्यू में बुला जाएगा, उसके बाद इंटरव्यू में आपको शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। और इसके लिए क्वालिफिकेशन जो है और बी बीटेक वालों ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास बीटेक है, बी बी और बीटेक है तो ही इसको अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। उसके बाद एज रिलैक्सेशन दोस्तों ले सकते हो, एस सी एस टी कैंडिडेट के लिए 5 साल, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 साल और एक्स सर्विसमैन और ये सारे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 10 साल आपकी एज रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। कैसे आपको अप्लाई करना है, इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन 4 जून से शुरू हो चुका है और इसका जो लास्ट डेट रखा गया है दोस्तों, यहाँ पे नीचे जाओगे तो आपकी 11 जून में रखा गया है। जल्दी जल्दी अप्लाई कर दीजिए। अगर बीटेक बी क्वालिफिकेशन है तो ही इसको अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। उसके बाद जो रिटन टेस्ट नहीं है, डायरेक्ट इंटरव्यू रखा गया है। Date and time will be should be आपको इंटीमेट कर दिया जाएगा आगे जाके यहाँ पे जो आपको इंटरव्यू कब होगा। और दोस्तों इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट है जरूर कमेंट करिए, हम सारे कमेंट को रिप्लाई करते हैं। और दोस्तों ऐसे इसके लिए सारे स्टडी मटेरियल भी डाउनलोड कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो ये है इसका ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पे ऑनलाइन चालू हो चुका है। इसका लास्ट डेट है 11/6 में है। एडवर्टाइजमेंट how to apply और यहाँ पे अप्लाई हियर दिया गया है आपको, अप्लाई फॉर वेरियस पोस्ट। यहाँ पे क्लिक करोगी तो एक नया टैब खुल जाएगा जिसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। कोई दिक्कत होगा तो जरूर कमेंट करिए। दोस्तों ये था पूरा डिटेल्स। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय हिंद।